फ्रेंड्स, Bhai behan mummy vlogs में सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में होगे और परिवार का ख्याल भी रखते होगे। तो यहाँ पे गुनगुन के पापा आए हैं गुनगुन से मिलने समर के घर में, और यहाँ समर हो गया है बिल्कुल तंग गुनगुन से, क्योंकि गुनगुन ना समर को पहचानती है ना किसी को भी पहचानती है। पर यहाँ पे समर और ध्रुव के बीच में डिफरेंस क्या है आपको पता है? ध्रुव की बीवी गुनगुन होते हुए भी ध्रुव ने कभी उससे चिपकने की कोशिश नहीं की, जबकि गुनगुन की ऐसी अभी दुर्दशा हो गई है। पर समर, समर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता गुनगुन की याददाश्त रहे या नहीं रहे, समर को सिर्फ उसको चिपकना है उसके साथ। गोद में सर रख के सोने में है गुनगुन। गुनगुन, जब तुम समर को पहचानती नहीं हो तो समर के गोद में सर रख के कैसे सो रही हो? तुम किसी भी अनजान इंसान के सर गोद में सर रख के तुम सो जाओगी? और यहाँ पे समर जी, आपको तो क्या कहने, आपको तो जितना मैं बोलूँ उतना कम है। बीवी से तो जितना चिपकते नहीं हो उतना गुनगुन को चिपकाए रहते हो। और यहाँ मुझे तो लगता है तुम्हारा फिर से पुराना प्यार जाग उठ रहा है गुनगुन के प्रति, क्योंकि तुम बार बार गुनगुन को ये कहने में हो कि मेरी लाइफ तुमने बर्बाद कर दी, उसके बाद अब तुम पहचानती नहीं हो, तो तुम क्या चाहते हो वो किसी को ना पहचाने, सिर्फ तुम ही को पहचाने? ये तो अजीबो गरीब बात हो गई। और यहाँ गुनगुन के पापा को मैं एक चीज़ बोलूँगी कि आप यहाँ पे गुनगुन को छोड़ के तो चले जा रहे हैं, पर गुनगुन को मेरे ख्याल से आपको समर के घर में नहीं छोड़ना चाहिए। समर कोई डॉक्टर नहीं है और ना ही समर की मम्मी कोई डॉक्टर है। वो जैसे आपके घर में रहेगी वैसे ही समर के घर में रहेगी। हाँ, आपको अगर ज़्यादा ही वो है, आपकी वाइफ कहाँ है, आप अपनी वाइफ को बोलो गुनगुन की देखभाल करेगी, क्योंकि वो तो गुनगुन की मम्मी ठहरी। और अगर वो नहीं है तो सिर्फ समर की मम्मी को नए फ्लैट में लेके गए थे, वैसे ही समर की मम्मी को अपने फ्लैट में ले जाओ, आपको तो ऐसे भी अच्छा ही लगेगा ले जाने में। बस गुनगुन को भी ले जाओ, साथ में गुनगुन की केयर टेकर बन के वो रहेगी। ऐसे भी तो गुनगुन किसी को नहीं पहचान रही है, सिर्फ अपनी आंटी समर की मम्मी को ही पहचानती है, तो उनके साथ अपने आपके घर में जाके रहेगी, अपने नए फ्लैट में भी नहीं रहेगी। और वहाँ पे पंडित का जो कारनामा करना है आप लोग करना। ऐसे भी तो पंडित का बहुत जल्दी ही पर्दाफाश अब होने वाला है, क्योंकि पंडित तो अब ध्रुव की मम्मी को कैसे पटाएगा, अब तो वो पंडित ही जाने। तो देखते हैं फ्रेंड्स आगे क्या होता है। यहाँ पे तो देखा जाए कि याददाश्त रहे या नहीं रहे, मगर सबको चिपका चिपकी करने में इतना मज़ा आता है कि ये देख के मैं खुद हैरान हो जाती हूँ, ये लड़की कैसी है और ये आदमी, ये समर कैसा है। तो चलिए, जिसको मेरा vlog अच्छा लगा हो please like ज़रूर कीजिए, चैनल नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।